हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? हम उम्मीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे और आज की क्लास से आपको छः नंबर मिलने वाला है जी, तो और भी ज़्यादा मतलब बहुत खुश हो जाएंगे आज आप सभी लोग, ठीक है ना? तो क्या आप मुझे लाइव सुन सुन पा रहे हैं? जल्दी से मुझे बताएं। रूटीन के अनुसार से हमारा दो दिन आ, आ, दो दिन जो है हमारा संस्कृत चलता है, उसके बाद हमारा फिजिक्स आ गया। जल्दी से आप सभी लोग बताएं, इसके पहले वाली क्लास आप लोगों ने की थी या नहीं की थी? प्यारे बच्चों, बिहार मैट्रिक परीक्षा 2024 के लिए स्पेशल है ये, और ये साइंस में प्यारे बच्चों फिजिक्स का डे नंबर नाइन है, यानी इसके पहले हमने आठ क्लासेस ले ली हैं और हम उम्मीद करते हैं आप लोगों ने वो क्लासेस की होंगी। और प्यारे बच्चों, इसके पहले हमने आपको ये प्रूव करके दिखाया था F बराबर आर बाय टू कैसे होता है। तो कितने बच्चों ने देखा था, पहले मुझे जल्दी से बताओ, यस यस करके बताओ कमेंट बॉक्स में कि गुरुजी हमने F बराबर आर बाय टू प्रूव कर लिया है। अगर नहीं किया है बच्चों तो इसके पहले वाली क्लास में जाना और जाकर के खूब अच्छे से प्रूव करना। कर लोगे? बोलो हाँ या ना। यस यस यस, बड़ा हंस रहे हो। <laughs> कर लेना, ठीक है। आज हम लोग प्रूव करने वाले हैं बच्चों darpan sutra। आज हम लोग darpan sutra को करने वाले हैं। जो लोग नहीं किए हो कोई दिक्कत नहीं, एक दिन बाद या कल वीडियो को देख लेना और बना लेना बच्चों। तो चलिए क्लास स्टार्ट करने से पहले आज की क्लास में आप सीखोगे कैसे हम प्रूव करते हैं darpan sutra को, क्योंकि ये छह नंबर का एग्जाम में आता है। बच्चा जी आज का मोटिवेशन है कि मुझे आज किसी और से नहीं बल्कि अपने बीते हुए कल से बेहतर बनाना है। प्यारे बच्चों, हम लोग जीवन में बहुत ज़्यादा कंपटीशन करते हैं, कभी हम अपने दोस्तों से, कभी हम अपने भाई बहन से, कभी हम अपने दुश्मन से, कभी हम अपने पड़ोसी से बहुत ज़्यादा कंपटीशन करते हैं। लेकिन प्यारे बच्चों, हमें कंपटीशन किससे करना चाहिए, आप मुझे बताओ। हमें कंपटीशन किससे करना चाहिए बताओ। तो बच्चों इसका सही उत्तर है सेल्फ। जो इंसान स्वयं से कंपटीशन करेगा, जो अपने आप से कंपटीशन करेगा, वो बच्चों जीवन में बहुत आगे बढ़ेगा। और आपने साइंस में आप कितने स्कोर का टारगेट रखे हो मुझे बताओ। बच्चों एक मीठी कुमारी है, जब मैं उसका टॉपर वेरीफिके मतलब टॉपर इंटरव्यू लेने में गया था टॉपर्स का, तो उसके साइंस में सौ बटा सौ नंबर थे। और एक चीज याद रखना, जब आपके हौसले होंगे सौ के, तब जाकर के आप 95 बच्चों प्लस ला पाओगे। तो हमेशा किसी भी सब्जेक्ट में आपका जो सपना है वो सौ नंबर से कम नहीं होना चाहिए, सौ नंबर से कम नहीं होना चाहिए। आइए <clears throat> इस प्रूफ को आज हम लोग बस एक ही क्वेश्चन को करने वाले हैं, जिसमें हम लोग सिर्फ darpan sutra को प्रूव करेंगे। बच्चों कुछ चीजें हैं <clears throat> darpan sutra को प्रूव करने के लिए। darpan sutra प्यारे बच्चों पहले पता होना चाहिए कि darpan sutra क्या है। सबसे पहले darpan sutra क्या है बच्चों, पहले ये समझो, बेसिक नॉलेज समझो, बेसिक नॉलेज। हाँ तो darpan sutra अगर आप बात करें बच्चों तो आप कहते हो सर वन बाई वी, फोन कहाँ गया मेरा?
वन बाय वी और plus one by U is equal to one by F. ये है हमारा darpan sutra बच्चों, ये है darpan sutra. आप चाहें <clears throat> तो इसको इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि one by F is equal to one by V और प्लस वन बाय, क्या हम ये दोनों प्रकार से इसे लिख सकते हैं? बोलो हाँ या ना, बिल्कुल बताओ हाँ या ना। यस गुरुजी, यस गुरुजी लिख सकते हैं। शायद आप सभी ने इस क्लास को शेयर नहीं किया बच्चों, तो आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं आप सभी फ्रेंड्स के पास इस क्लास को शेयर भी करें और क्लास को लाइक भी करें आप लोग, ठीक है, ताकि बिहार का हर बच्चा पढ़ सके। बच्चों <clears throat> darpan sutra को जब भी शुद्ध ना मतलब सिद्ध करने आया है तो पहले ये बताओ कि किस किस दर्पण में सिद्ध करने के लिए आया है। तो आप कहेंगे सर नंबर एक <clears throat> किस किस दर्पण में सिद्ध करने के लिए आया है? तो सबसे पहले बच्चों नंबर एक है अवतल, नंबर एक में बच्चों अवतल, ठीक है ना, <clears throat> कॉनकेव, कॉनकेव। और दूसरा होता है बच्चों उत्तल, दूसरा होता है उत्तल, उत्तल को अंग्रेजी में कॉन्वेक्स बोलते हैं। तो बच्चा जी darpan sutra को सिद्ध करने के लिए दोनों में पूछा जाता है और वहाँ लिखा जाता है कि अवतल दर्पण में darpan sutra को सिद्ध करें, उत्तल दर्पण में darpan sutra को सिद्ध करें, ऐसा क्वेश्चन में लिखा जाता है। बच्चों सबसे पहली बात है कि ये कितने अंक का आता है, तो ये आता है छह अंक का। ये क्वेश्चन पूछा जाता है छह अंक का एग्जाम में, छह अंक का, ठीक है। और इसकी 100% गारंटी है बच्चों कि आज के बाद आप क्वेश्चन को बना पाएँगे, 100% गारंटी। कितनी परसेंट गारंटी बताओ, कितनी गारंटी है कि मैं अगर पढ़ा रहा हूँ तो 100% इसकी गारंटी है कि आप क्वेश्चन को बना पाओगे। चलिए कुछ बेसिक हम बात करते हैं। प्यारे बच्चों आपने अवतल दर्पण को देखा होगा या इसके फिगर के बारे में, ये हमारे पास एक अवतल दर्पण है, समझना ध्यान से। एम ऐसा पढ़ो जो कभी ना भूल पाओ, कभी ना भूल पाओ। बच्चा जी ये बताओ ये कौन सा दर्पण है, जल्दी से। गुरुजी अवतल है, ये हमारा प्रधान अक्ष है बच्चों, ये इसे हम लोग ध्रुव बोलते हैं, यानी पी। पी से यहां ये जो एफ की दूरी है हम इसे क्या बोलते हैं, पी से एफ की दूरी को हम फोकस दूरी बोलते हैं, ये हमारा फोकस है। और ये है बच्चों इसका वक्रता, ये है वक्रता केंद्र बच्चों, वक्रता केंद्र, इसे हम लोग सी कहते हैं, हम इसे सी कहते हैं। बच्चों यदि हम किसी वस्तु को, यदि हम किसी वस्तु को यहाँ खड़ा करते हैं, यहाँ खड़ा करते हैं और हम इसका नाम रखते हैं ए और बी, ए और बी, और इस वस्तु से कितनी किरणें निकलती हैं? आप कहेंगे सर अनेक किरणें निकलती हैं, लेकिन हमें लेना कितना है बताओ। कोई विद्वान बच्चा होगा जो मुझे बता पाएगा कि सर अनेक किरणें निकलती हैं पर हमें लेना कितना है? मात्र दो किरण। एक साल में बच्चों पूरा साइंस पढ़ना है, एक साल में, हर बार मत करो, जितना पढ़ा रहा हूं उतना। किरणें बहुत निकलती हैं पर हमें दो किरणें लेनी है। पहला किरण जो मुख्य अक्ष के समांतर जाए। अब कोई किरण जो मुख्य अक्ष के समांतर जाएंगी बच्चों, समांतर जाएंगी, वो फोकस से गुजरेंगी, सिंपल सी बात है, फोकस से गुजरेगी। और जो किरण बच्चों सी की दिशा में जाएगी, यानी वक्रता, वक्रता, वक्रता केंद्र की दिशा में जाएगी, तो वो वापस किधर होगी बताओ। आपको मैंने पढ़ाया था कि यदि कोई किरण वक्रता केंद्र की दिशा में जाती है तो वह परावर्तन के बाद उसी दिशा में वापस होती है। तो बच्चों ये वापस भी इसी दिशा में होगी। मैं आपसे कुछ कठिन सवाल पूछने वाला हूं, कठिन सवाल। अब हमारा प्रतिबिंब यहां बन गया, ये हमारा प्रतिबिंब बन गया बच्चों, ये हमारा ए है, बी, तो ए नीचे आ गया, ये हमारा ए, ए हो गया है ना, ए इस उल्टा बन गया ना, तो ए यहां पर आ गया और बी यहां पर हमारा रह गया, ठीक है ना, बी यहां पर रह गया। समझ रहे हो मेरी बात को? ए बी, ए बी, दोनों में डैश लगा दो। बच्चों मैं कुछ सवाल पूछने वाला हूं आप सभी से, क्या आप तैयार हो? बोलो हाँ या ना। क्या आप तैयार हो? यस और नो। कुछ सवाल पूछने वाला हूं, यस और नो। Are you ready? Yes और नो? यस सर। चलो बच्चों, पहला सवाल आप लोग के लिए कि यदि, <clears throat> और इसे मैं एन मान लेता हूं, पहला सवाल आप लोग के लिए, सबसे पहला, पी से एफ की दूरी को क्या बोलते हैं? पी से एफ की दूरी को क्या बोलते हैं? पी से एफ को गुरुजी, पी से एफ की दूरी को हम फोकस दूरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोकस दूरी, फोकस दूरी। बच्चों फोकस दूरी को हम लोग किससे दर्शाते हैं, किससे डिनोट करते हैं, दर्शाते किससे हैं? दर्शाते हैं छोटी एफ से, छोटी एफ से डिनोट करते हैं। पहला, पहला। दूसरा क्वेश्चन बच्चों आपसे, पी से सी की दूरी को हम लोग क्या बोलते हैं? पी से सी की दूरी को, पी से सी की दूरी को हम क्या बोलते हैं? पी से सी, छह नंबर लाना है आपको, छह नंबर। पी से सी आप बोलोगे गुरुजी पी हमारा वक्रता केंद्र है, सॉरी माफ करना, पी हमारा, पी हमारा ध्रुव है, पोल है, और पी से सी की दूरी, ये वक्रता, वक्रता त्रिज्या, इसे कहते हैं वक्रता त्रिज्या।
वक्रता त्रिज्या को हम किससे डिनोट करते हैं? जल्दी बताओ, किससे दर्शाया जाता है? तो वक्रता त्रिज्या को हम बड़ी आर से डिनोट करते हैं, बड़ी आर से, बड़ी आर से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट सवाल आपके सामने आता है, यदि मैं पी से बी की बात करूं, यानी हमने वस्तु रखा है यहां पर, पी से बी की दूरी को हम क्या बोलेंगे? पी से बी की दूरी को हम क्या बोलेंगे? ये पी है और ये हमारा बी है, तो कहो गुरुजी पी से बी की दूरी को हम लोग बोलेंगे वस्तु की दूरी। क्या बोलेंगे? क्योंकि यहाँ वस्तु रखा गया है, वस्तु, वस्तु, तो ये हमारे पास वस्तु की दूरी है, वस्तु की दूरी। बच्चों एक बात बताओ, वस्तु की दूरी को हम किससे डिनोट करते हैं? किससे डिनोट करते हैं? डिनोट, तो गुरुजी हम इसे यू से डिनोट करते हैं, यू से, सिंपल छोटी यू से डिनोट करते हैं। अब बताओ, अब मैं अगर आपसे बात करता हूं कि P से B डैश की दूरी, P से B डैश की दूरी, B डैश, P से B डैश की दूरी, तो आप बोलोगे सर P से B डैश की दूरी है, P से B डैश की दूरी क्या है बताओ? B डैश में क्या है? गुरुजी B डैश में एक प्रतिबिंब बना है, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब। तो बच्चों P से B डैश की दूरी को समझना है, रटना नहीं है। एक परसेंट भी अगर मैं आपको रटाऊं ना, आप नीचे कमेंट बॉक्स में कहना गुरुजी पढ़ा रहे हो कि नौटंकी हो रहा है यहाँ, ठीक है। P से B डैश, P से B डैश जो है हमारा, P से B डैश जो है हमारा, वो प्रतिबिंब की दूरी है, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की दूरी। प्रतिबिंब की दूरी को किससे डिनोट करते हैं बताओ? प्रतिबिंब की दूरी को किससे डिनोट करते हैं जल्दी बताओ। तो आपको गुरुजी प्रतिबिंब की दूरी को डिनोट करते हैं वी से, वी से। बच्चों मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या मैं आर के जगह पर, क्या मैं आर के जगह पर 2F लिख सकता हूं? बोलो हाँ या ना। कहीं पर अगर आर लिखा है तो क्या मैं उसके स्थान पर 2F लिख सकता हूं? आप बोलोगे गुरुजी क्या बात कर रहे हो, आसानी से लिख सकते हो आप, क्योंकि आर जो होता है वक्रता, वक्रता त्रिज्या जो होता है वो फोकस का डबल होता है। यस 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 गुरुजी लिख सकते हो, यस। बच्चों ये बताओ, आप मुझे ये बताओ कि एक अवतल दर्पण में, अवतल दर्पण में बेसिक की बात हो रही है ना, एफ क्या होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? एफ क्या होगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? आप बोलोगे सर नई चिन्ह परिपाटी के अनुसार जो भी दूरी ध्रुव से बाईं ओर होती है, ध्रुव से बाईं ओर जो भी दूरी होती है वो नेगेटिव होती है, अर्थात एक अवतल दर्पण में एफ का मान नेगेटिव होगा।
एक अवतल दर्पण में यू का मान क्या होगा? यू का मान आप कहोगे सर दर्पण कोई भी हो, यू यानी वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी हमेशा नेगेटिव होती है। तो बच्चों यू भी यहां पर नेगेटिव होगा, यू भी यहां पर नेगेटिव होगा। अब ये बताओ बच्चों कि v क्या होगा? V अगर एक अवतल दर्पण की हम बात करते हैं, स्पेशली इस दर्पण की जिसको आप देख रहे हो, ये दर्पण जो दिखाई पड़ रहा है, इसमें जो v का मान होगा वो क्या होगा? आप बोलो। एक बच्चा कह रहा है प्लस, कहां से पढ़ के आए हो भाई साहब? नमस्कार आपको, कहां से पढ़ के आए हो? कोई भी P से बाईं ओर की कोई भी दूरी है बच्चा, वो नेगेटिव होगा। अर्थात आप कह सकते हो कि F, U और V तीनों नेगेटिव होगा, तीनों के तीनों नेगेटिव होंगे, तीनों के तीनों नेगेटिव होंगे, तीनों के तीनों नेगेटिव होंगे। ये बच्चों हमारा बेसिक था, ये हमारा बेसिक था। अगर आपको यहां पर सब कुछ क्लियर समझ में आ गया तो एक बार कमेंट बॉक्स में लिखें कि गुरुजी हम इस चीज को समझ चुके हैं। अगर इसको आप समझ चुके हैं तो darpan sutra को, darpan sutra को सिद्ध करना बच्चे जैसा खेल है। क्या आप समझ चुके हो? बताओ हाँ या ना। इस फिगर को P से लेकर F को हम लोग फोकस दूरी कहते हैं, इसको, इसको, इसको या फिर इसको कि P से C, P से C वक्रता त्रिज्या है, आप समझ चुके हो। P से B, P से लेकर के B वस्तु की दूरी है, आप समझ चुके हो। P से B डैश प्रतिबिंब की दूरी है, समझ चुके हो। यस। तो प्यारे बच्चों आधा क्वेश्चन बन चुका है, अब बस आधा क्वेश्चन बनाना है। तो आर यू रेडी? यस और नो? यस और नो? यस गुरुजी, I am ready, I am ready, I am ready to solve this question, I am solve this question बच्चों। यस, आइए अब हम इसको बनाते हैं बच्चों। हाँ, जब भी आपके एग्जाम में प्रूव करने के लिए आए कि, अ, आपको सिद्ध करना है कि one by V plus one by U is equal to one by F, तो सबसे पहले आपको एक, एक गोलीय दर्पण बनाना है, जैसा कि मैं बना रहा हूं। आइए बनाइए फिर से कॉपी में, हाँ, इसको रजतित कर दीजिए और ऊपर में लिखिए एम और यहां लिखिए एम एस, ठीक है ना। देन आप, अ, एक बढ़िया सा इस तरह से इसका यहाँ पर पी मान लीजिए, सॉरी मुझे लग रहा है टेढ़ा हो गया है, यहाँ पर आप पी मान लीजिए, ठीक है ना, बढ़िया सा। यहाँ पर एफ मान लीजिए और यहाँ पर आप सी मान लीजिए और थोड़ी सी दूर में, थोड़ी सी दूर में एक वस्तु को रख लीजिए।
एक वस्तु को रख लीजिए जिसका नाम बताओ क्या रखें, बताओ नाम क्या रखें। गुरुजी इसका नाम रखो ए और बी। यहां से बहुत सारी किरणें निकलती हैं और हमें लेना है, और हमें लेना है दो किरण। एक किरण लीजिए जो सीधे जाए, टकरा करके फोकस से गुजरे, बिल्कुल सही है। एक दूसरी किरण लीजिए जो सी की दिशा में जाए और वापस प्यारे बच्चों इसी दिशा में आ जाए, ठीक है। या एक प्रतिबिंब बनाइए, वास्तविक बन रहा है, ये ए है हमारे पास, तो ये हमारे पास हो जाएगा बच्चा बी डैश और ये हो जाएगा ए डैश, ठीक है। फिगर समझ गए? फिगर समझ गए? बोलो हाँ या ना। फिगर समझ गए? सर ये तो पहली बार ही समझ गए थे जब आपने समझाया था फिगर। अब इसके बारे में कुछ लिखना होगा बच्चों, अब इसके बारे में चार पांच लाइन लिखना पड़ेगा और उस चीज को आप रट नहीं सकते, जिसको लिखना है उसको रट नहीं सकते। तो लिख दे, लिख दे, बोलो हाँ या ना, लिख दे, यस लिखते हैं बच्चों। हाँ, हाँ। माना एम और M dash, M M dash एक अवतल दर्पण है, एक अवतल दर्पण है, एक अवतल दर्पण है, बोलो हाँ या ना। अवतल दर्पण है जिसके मुख्य अक्ष पर, जिस पर है ना, जिसके मुख्य अक्ष पर, अक्ष पर क्या नाम है इसका, वस्तु का क्या नाम है, वस्तु का क्या नाम है, जिसके मुख्य अक्ष पर है ना, मुख्य अक्ष पर ए बी, ए बी वस्तु रखी गई है, रखी गई है। ए बी का वास्तविक प्रतिबिंब, ए बी का वास्तविक प्रतिबिंब, प्रतिबिंब, बोलो नाम बोलो, प्रतिबिंब का नाम बोलो, वास्तविक प्रतिबिंब का नाम बोलो, वास्तविक प्रतिबिंब का नाम बोलो जल्दी से। ए बी का वास्तविक प्रतिबिंब A dash B dash, A dash B dash बन रहा है, बन रहा है। वास्तविक प्रतिबिंब ए डैश और बी डैश बन रहा है।
ए डैश और बी डैश बन रहा है। बोलो हाँ या ना। वास्तविक प्रतिबिंब बच्चों ए डैश और बी डैश बन रहा है। बोलो हम क्या करें, हमें सिद्ध करना है, बस इतना ही लिखना है बच्चों, बस इतना ही लिखना है, हमें सिद्ध करना है। बोलो क्या लिखें बच्चों, हमें सिद्ध करना है। अब लिखो आगे, हमें <clears throat> सिद्ध करना है। बोलो यहां तक में हमने आपको कोई भी चीज रटाया है ऐसा कि रट लो मेरा बच्चा रट लो? <laughs> हमें सिद्ध करना है, बोलो हमें सिद्ध करना है, हमें सिद्ध करना है। बोलो क्या सिद्ध करना है, हमें सिद्ध करना है one by V, one by V plus one by U is equal to, यानी बराबर one by F, one by F. यहां तक में अगर किसी भी बच्चे को जीरो परसेंट का भी दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में लिखें कि सर मुझे दिक्कत हो रहा है, जीरो मतलब एक दो परसेंट का भी। <laughs> ठीक है, हो गया जी, बस इतना ही क्वेश्चन है। <laughs> ठीक है, जो बात ईमानदारी से मैंने बोला, भैया देखो मान लिया मैंने कि माना कि m और m डैश एक अवतल दर्पण है जिसके मुख्य अक्ष पर ए बी वस्तु रखी गई है, जिसका ए बी है ना रखी गई है, ए बी का वास्तविक प्रतिबिंब ए डैश और बी डैश बन रहा है। हमें सिद्ध करना है इस चीज को, ठीक है। चलिए अब बच्चों हमें फिर से ये फिगर बनाना पड़ेगा। सर अच्छी बात है ना, जितनी बार फिगर बनाओगे उतना याद होगा। चलो उस पार बच्चों, उस पार चलो, फिर से फिगर बनाते हैं, मुझे बड़ा अच्छा लगता है। कोई लंबा क्वेश्चन हो उसको बहुत अच्छे से बनाता हूँ ना, मेरा मन खुश हो जाता है। बनाओ फिर से इसका फिगर मैं बना रहा हूँ, आप मत बनाना जी, आपकी कॉपी में तो होगा ना। लो मुझे ना बोर्ड ये मैं एक बार फिर से लिखता हूँ, ये एम और ये एम डैश, कितना प्यारा लगता है ना लिखने में। आ जाओ, अब यहाँ से मैंने इस तरह से दे दिया, हाँ जी चलो इस तरह से मैंने यहाँ पर दे दिया पी, यहाँ पर दे दिया एफ, यहाँ पर दे दिया सी, और यहाँ पर हमने एक वस्तु को खड़ा कर दिया। बार बार कहते हैं करत करत अभ्यास के जन्मन होत सियान, रसरी आवत जावत सिलपट परत निशान। एक ही चीज को बार बार करते रहिए करते रहिए, वो याद हो जाएगा आपको। चलो जी बहुत गजब लिखते हैं। आ जाओ, उसके बाद ये लेना यहाँ से, ठीक है। <laughs> यहाँ तक। चलो भैया मेरे, चलो फिगर बनाना सीख गए, बोलो हाँ या ना? यस सर। बी डैश और बच्चों यहाँ पर कितने त्रिभुज बन रहे हैं? अगर कोई बताएगा तो मैं उसे चॉकलेट खिलाऊंगा। बताओ कितने त्रिभुज बन रहे हैं, कितने त्रिभुज बन रहे हैं बताओ, चॉकलेट खिलाऊंगा सबको। सर यहाँ पर पता है आपको कितने बन रहे हैं? सर पहला तो यहाँ वन, ये वाला त्रिभुज देखो सर, ये वाला, हाँ जी बन तो रहा है। और सर पता है ये वाला देखो दो नंबर का, एक दो, एक, दो। उसके बाद सर पता है, इसको देखिए सर, इसको, ये है सर तीन, और इसको देखिए सर, ये है चार। <laughs> देखो बच्चा, बन तो और भी रहा होगा मेरे ख्याल से, यहाँ भी त्रिभुज बन रहा है, यहाँ भी त्रिभुज बन रहा है, यहाँ भी बन रहा है, बन तो बहुत रहा है, पर नॉर्मली हमको चार लेना है। क्या बोला मैंने? बन तो बहुत सारे त्रिभुज रहे हैं, पर लेना कितना है? चार लेना है, चार। <laughs> आ जाओ। बच्चों, आपने कभी मैथ्स पढ़ा है? आपने मैथ्स में कभी ऐसा पढ़ा है? आपने कभी मैथ्स पढ़ा है बच्चों? मुझे बताना हाँ या ना। अगर कोई ऐसा त्रिभुज है, कोई ऐसा फिगर है, तो आपने कभी ऐसा पढ़ा है <clears throat> कि ये यहाँ पर कितना कोण बनाएगा बताओ, कितने डिग्री का कोण बनाएगा? <laughs> मैंने कहा, सर क्या पढ़ाते हैं, टीचर हैं आप, नब्बे डिग्री तो हर बच्चे को मालूम है, जहाँ भी लंबा खड़ा हो ये, ये लंब है वो बच्चों नब्बे डिग्री बनेगा। अच्छा तो यहाँ कितना बनेगा सर? यहाँ भी नब्बे बनेगा। वेरी गुड बच्चों। अच्छा ये बताओ, <clears throat> ये एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा क्या? सर बिल्कुल होगा। आपने एकांतर कोण नहीं पढ़ा है क्या? ये एकांतर कोण है सर, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा सर, कि एक ही रेखा के विपरीत दिशा में बना हुआ कोण है बच्चों। अच्छा ये बताओ, अगर ये वाला कोण हम मान लेते हैं थीटा, तो ये कोण क्या होगा सर? ये भी तो थीटा होगा। <laughs> सर दोनों थीटा होगा, क्यों? क्योंकि सर देखो सर, आप समझो, जहाँ पर भी ऐसे गुना होता है ना सर, तो यहाँ पर ये दोनों कोण सम्मुख कोण कहलाते हैं, या हम इसे प्यार से प्यार से शीर्षाभिमुख कोण कहते हैं, शीर्षाभिमुख कोण। तो सर सब बराबर है, तो बच्चों ये वाला भी कोण बराबर है, ये वाला भी कोण बराबर है, ये वाला भी कोण बराबर है। Math is father of physics, math बच्चों फिजिक्स का बाप है। <laughs> तो अगर आपको पता है तो बच्चों ये दोनों त्रिभुज क्या हो जाएँगे बताओ, ए बी और सी। अगर मैं यहाँ इसे ए कहता हूँ, अगर मैं इसे बी कहता हूँ, अगर मैं इसे सी कहता हूँ, और ये हमारे पास ए ना बी डैश और ए डैश है, बी डैश और ए डैश है, तो हम इन दोनों त्रिभुज को क्या कहेंगे? अगर आप थोड़ा बहुत भी मैथ के ज्ञानी हैं, नॉलेज है, तो ये दोनों त्रिभुज को हम क्या कहेंगे? बच्चा आपकी गलती नहीं है, आपकी गलती नहीं है, आप मैथ्स पढ़े भी नहीं हो। ये वाला, ये वाला त्रिभुज में पढ़ाएँगे हम आपको कि ये त्रिभुज यानी ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी समरूप होगा त्रिभुज A dash B dash C, A dash B dash C. बच्चों हम इन्हें समरूप त्रिभुज कहते हैं। यदि दो कोणों के, यदि दो कोणों के, यदि दो कोणों के, सॉरी, यदि दो त्रिभुज के सभी कोण आपस में बराबर हों या फिर दो कोण भी बराबर हों, तो वो दोनों त्रिभुज समरूप हैं बच्चों। समरूप कहते हैं। देखो कितना नॉलेज है, अरे <laughs> हम सोचते थे तुम लोग नहीं आता है, बहुत नॉलेज वाला बच्चे हो आप लोग, ठीक है। समरूप है बच्चों, समरूप है।
समरूप है। तो बच्चों कहेंगे त्रिभुज, डायरेक्ट कहेंगे त्रिभुज ए, देखो यहाँ पर वही फिगर जो मैंने यहाँ बनाया था अभी, वही फिगर यहाँ देखो अच्छे से, क्या वही फिगर है ना? देखो तो ध्यान से, वही है ना? देखो जो फिगर अभी मैंने बनाया था, क्या वही फिगर आपको नजर आ रहा है यहाँ पर? देखो तो सेम टू सेम फिगर नजर आ रहा है आपको जो मैंने अभी बनाया था? बोलो हाँ या ना। आप बोलोगे हाँ सर, हाँ सर वही फिगर है जो आप अभी यहाँ बनाए थे सर, ये वाला सर। यस बच्चों यस। चलो तो हम कह सकते हैं, हाँ तो हम कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं, तो हम कह सकते हैं कि बच्चों <clears throat> त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी, कह सकते हैं <clears throat> कि त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी समरूप है, समरूप है। कौन सा त्रिभुज बताओ, नाम बताओ तो मैं मैं आपको मिठाई खिलाऊँगा, नाम बताओ सर। ए बी और सी, तो यहाँ ए डैश बी डैश और सी, हाँ तो हम कहेंगे ए डैश बी डैश और सी बच्चों, ये दोनों त्रिभुज समरूप हैं। अब आप अगर इतना जानकार हैं कि समरूप हैं तो आपको पता होगा समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएँ समान अनुपाती होती। जो त्रिभुज समरूप होता है उसकी संगत भुजाएँ समान अनुपात होती हैं। जैसे बच्चों, जैसे अगर मैं इस त्रिभुज का एक नंबर वाले त्रिभुज का अगर मैं लेता हूं लंब, यानी ये वाला लंब लेता हूं, तो मैं लूंगा ए बी, ए बी बटा, तो दूसरे वाले त्रिभुज का भी हमें लंब लेना होगा। <clears throat> दूसरे वाले त्रिभुज का भी हमें लंब लेना होगा। तो अगर हम इसका लंब लेते हैं ए बी, ये खरी वाली भुजा, तो बताओ दूसरे त्रिभुज का लंब क्या होगा? जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। सर अगर पहले त्रिभुज का लंब हम लेते हैं ए बी, तो दूसरे त्रिभुज का होगा ए डैश और बी डैश। <laughs> ठीक है, कितना ज्ञानी हो आप लोग। तो सर यहाँ होगा ए डैश और बी डैश, ए डैश और बी डैश। अब बच्चों, अब बच्चों ध्यान देना, अब हम लोग पहले त्रिभुज का आधार लेंगे। आधार, पहले तो हमने लंब लिया, अब लेंगे आधार बच्चों। तो इसका आधार है बी से सी, लिखेंगे आधार है बी सी। आधार क्या है बोलो? बी सी। <laughs> अच्छा बताओ दूसरे त्रिभुज में आधार बताओ, इस वाले में आधार बताओ। सर इतना मतलब बुड़बक समझते हैं हम लोग को। अगर पहले का सर बी से सी है तो दूसरे का बी डैश सी डैश होगा। <laughs> दूसरे का बोलो क्या होगा? दूसरे का होगा बी डैश और सी डैश। तो बच्चों ये होगा बी डैश और नहीं, बी डैश और सी, सी में डैश नहीं है, बी डैश सी। चलो बच्चों ये खेल हो गया समाप्त, ये खेल हो गया समाप्त। ये पहले त्रिभुज में खेल, मतलब ये दोनों त्रिभुज में ये वाला खेल समाप्त हो गया। और इसको बोलो समीकरण एक। प्यार से बोलो, गुस्सा नहीं करना, प्यार से बोलो भैया आप समीकरण एक हो।
अब बताओ बच्चों, पुनः <clears throat> पुनः हम अगर बात करें, पुनः हम अगर बात करें बच्चों, ठीक है, तो आपको और दो त्रिभुज दिख रहा होगा, पहला जिसका नाम है तीन और जिसका नाम है चार। बच्चों सेम टू सेम जैसा आपने इन दोनों को समरूप बताया, इन दोनों त्रिभुज में भी अगर मैं इसको थोड़ा सा सीधा कर दूं, थोड़ा सा सीधा कर दूं और मैं इसका नाम यहां पर एन रख दूं बच्चों, एन रख दूं, ध्यान से एन रख दूं, तो ये वाला त्रिभुज, ये वाला तीसरा नंबर का और चौथा नंबर का समरूप होगा। बोलो हाँ या ना? तो हम कहेंगे त्रिभुज, नाम बोलो, नाम बोलो, नाम बोलो, त्रिभुज, नाम बोलो, कोई तो बोलो, कोई तो बोलो, नाम होगा sir <clears throat> N P F, N P F, N P F. बच्चों एन पी एफ और समरूप होगा, समरूप होगा <laughs> ये वाला का, चौथा वाला का नाम बोलो क्या है सर? एन पी एफ। तो हम बोलेंगे ए डैश, बी डैश और एफ, ए डैश, बी डैश और एफ। तो हम बोलेंगे A dash, B dash, F. हो गया खत्म। बच्चों जिस प्रकार से आपने यहां लिया था लंब बटा दोनों का लंब लंब, दोनों का आधार आधार, उसी प्रकार से यहां भी लीजिए लंब लंब और आधार आधार। <laughs> आ जाओ ध्यान से। अगर हम इस त्रिभुज में बात करें लंब की, तो कोई बता सकता है ये है सीधी भुजा बच्चों, ये हमारी सीधी भुजा है, यानी इसका लंब जिसका नाम है एन से पी, मतलब एन पी। नाम क्या है बोलो? एन पी। तो लेंगे बच्चों एन, एन से पी, मतलब कि एन पी बटे बटे इसका बताओ, इसका लंब बताओ सर। <laughs> इसका लंब है एन पी, लंब मतलब होता है जिस पर नब्बे का कोण बनता हो, तो यहाँ पर होगा सर, <laughs> यहाँ पर होगा ए डैश और बी डैश, यहाँ होगा, बोलना, यहाँ होगा ए डैश और बी डैश बराबर। इसका आधार बताओ तो, इसका आधार सर, आधार वाली बात हो रही है, पी से एफ है आधार, पी से एफ, पी से एफ, तो लिखो भैया पी से एफ, तो लिखेंगे पी से एफ, बटा करो, बटा करो, बटा, है ना, पी से एफ हो गया। और इसका आधार बताओ, बी डैश से एफ, बी डैश से एफ बच्चों, तो ये हो गया बी डैश से एफ। बच्चों आपने कभी जीवन में किसी चीज को बदला बदली किया है? जैसे हम लोग जब स्कूल जाते थे तो गलती से हम कभी काला कलम खरीद लेते थे, तीन रुपए का। और हमारा दोस्त तीन रुपए का खरीदता था ब्लू पेन। लेकिन मुझे बाद में ऐसा लगता था कि मुझे ब्लू लेना चाहिए और मेरे दोस्त को लगता था उसे काला लेना चाहिए। तो हम दोनों पहले पूछते थे, तुमने कितने का खरीदा? तीन रुपए का। तुमने कितने खरीदा? तीन रुपए का। दोनों बदला बदली कर लो। क्या आपने जीवन में कभी बदला किया है? बोलो हाँ या ना। जल्दी से बताओ, हाँ या ना। तो बच्चों, जीवन में कई बार ऐसा होता है कि हमें चीज़ों को बदला बदली करना पड़ता है। <laughs> ठीक है ना? जब दोनों की कीमत समान हो, आप अगर उसी प्रकार से देखें बच्चों, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, आप देखो ए बी के हाइट को देखो, ए बी के हाइट को देखो, देखा आपने? हाँ गुरुजी, हमने किया है। ए बी के हाइट को देखो, सर वो कर्व लाइन होगा सर, वो कर्व लाइन नहीं है बच्चा, आपको कर्व दिख रहा है, हर कर्व लाइन भी मतलब स्ट्रेट लाइन ही होता है, पूरा से इसको स्ट्रेट मानना। ए बी के हाइट को देखो और एन पी के हाइट को देखो, क्या दोनों हाइट सेम है? बोलो। ए बी का हाइट और एन पी का हाइट दोनों सेम है? बोलो हाँ या ना। यस गुरुजी, जो ए बी का हाइट है वही एन पी का हाइट है, मतलब जो ब्लू पेन है वो भी तीन रुपए का, जो काला पेन है वो भी तीन रुपए का। तो मुझे जिसकी जरूरत है मैं उसको बदल सकता हूँ। तो बच्चों जहाँ पर एन पी लिखा है, क्योंकि मुझे इस समीकरण से मैच करना है, ऐसा मैंने क्यों किया पहले ये पूछो क्यों, अगर कारण मिल जाए क्यों, क्यों मैंने ऐसा किया, क्योंकि मुझे समीकरण मैच करना था बच्चों, इसीलिए मैंने एनपी के जगह पर, एनपी के जगह पर, एनपी के जगह पर हमने ए बी लिखा बच्चों। क्या लिखा? ए बी। तो मैं यहाँ पर लिखने वाला हूँ ए बी बटे एनपी के जगह पर बटे ए डैश और बी डैश, ए डैश और बी डैश बराबर बच्चों पी एफ, बराबर लिखना है पी एफ, पी एफ बटा बी डैश एफ। किसी को कोई दिक्कत है बोलो? कहीं दिक्कत है? दिल में दर्द हो रहा है? बहुत दिक्कत हो रहा है? नहीं सर। <laughs> ठीक है, अब ये समीकरण दो हो गया, अब ये समीकरण क्या हो गया दो। और यहाँ पर थोड़ा बता देना भाई, नहीं तो कोई डर जाएगा, कोई डर जाएगा। यहाँ पर बता देना कि चूँकि देखो भैया, देखो कि जो एनपी था ना वो ए बी के बराबर ही था, ये चीज बता देना, नहीं तो कोई डर जाएगा। <laughs> ठीक है, ये आपका समीकरण दो हो गया बच्चों। तो समीकरण हाँ, तो बच्चों क्या आपको कोई प्रॉब्लम है समीकरण एक में और समीकरण दो में? कोई प्रॉब्लम है? बोलो हाँ या ना। <clears throat> क्या आप यहाँ तक समझ चुके हैं? एक बार बता दो मुझे, हाँ या ना। यस बच्चों, जब भी हम लोग समीकरण एक और दो को बराबर करेंगे अब, तो कौन कौन सा चीज कट जाएगा बताओ। जब हम समीकरण एक और दो को बराबर करेंगे तो ये वाला देखो, ए बी बटा ए डैश बी डैश और ए।
चलिए जी, ठीक है। <clears throat> तो हम क्या बोल रहे थे, बैटरी खत्म हुआ था, है ना। तो हमने क्या लिखा कि बी सी और बी डैश सी, और फिर लिखने वाले हैं पी एफ और B dash F, P F, P F, क्या लिखने वाले, पी एफ और बी डैश, ध्यान से, B dash F, B dash F, सही है। यहां तक समझ में आ गया? बोलो हाँ या ना। यहां तक समझ में आया जी? कुछ बोलो हाँ या ना। <laughs> यस सर, यस सर, समझ गए, समझ गए सर, समझ गए, समझ गए, समझ में आया? अरे देखो आ जाओ। अब बच्चों बी से सी जो है, बी से सी जो है, इस बीसी को हम कैसे लिखें, इस बीसी को हम कैसे लिखें? क्या बीसी का कोई मान है, जैसे वी, यू, एफ, कोई मान है? नहीं सर। तो बच्चों बीसी का कोई मान नहीं है, तो बीसी निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा बताओ? अगर आपको बीसी निकालना है तो क्या करना पड़ेगा? तो सर बीसी निकालने के लिए <coughs> पहले हमें पी से पी आना होगा और फिर पी से सी तक घटा देना होगा। समझो, यहां समझो, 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 थोड़ा टाइम लगेगा पर समझो। अगर हमारे पास ये एफ है और ये हमारे पास सी है और ये हमारे पास बी है, है ना, ये हमारे पास बी है, और हमें बच्चों ध्यान देना, और हमें क्या निकालना है, हमें बीसी निकालना है, हमें बीसी निकालना है। तो बच्चों अगर हमें बीसी निकालना है ध्यान से, तो क्या हम ऐसा कर सकते हैं कि पहले पी से पी आ जाते हैं, यानी लिख देते हैं पीबी, क्या लिखते हैं पीबी, और फिर उसमें से पीबी तक आकर के फिर उसमें से यहाँ से काट के हटा देते हैं। देखो निकल गया बीसी, निकल गया ना, निकल गया ना, जल्दी बोलो। तो बच्चों पहले पी से बी आते हैं और फिर पी से सी हटा देते हैं, पी से सी हटा देते हैं, ठीक है, तब ऐसा हो सकता है। आ जाओ, तो बच्चों यहाँ लिखेंगे, तो यहाँ हम लोग लिखने वाले हैं कि हम लोग पहले <clears throat> पी से बी तक आते हैं, पी से बी तक आते हैं और फिर पी से सी तक घटा देते हैं, ठीक है। <laughs> निकल गया। अब बोलो बच्चों, अब बोलो बी डैश सी, क्या बी डैश सी कोई चीज है? बी डैश सी देखो, <clears throat> बी डैश सी को देखो, क्या बी डैश सी पहले से ही कोई चीज है? देखो B dash C, B dash C बच्चों यहाँ है, क्या बी डैश सी पहले से कुछ है? जैसे एफ पी यू ऐसा कुछ है? नहीं है सर। आप बोलोगे बिल्कुल नहीं है, इसमें भी आपको वही दिमाग लगाना पड़ेगा। बोलो तो बच्चों अगर आपको बी डैश सी निकालना है तो पहले एक काम कीजिए, पी से सी आइए, पी से सी आइए, फिर पी से बी हटा दीजिए, पी से सी आइए, पी से सी आइए। इतना आसान रहता तो छह नंबर कोई लेके आ जाता, आसान भी नहीं है, थोड़ा दिमाग लगाना है। पहले पी से सी आइए और फिर पी से बी डैश को घटा दीजिए, पी से सी आइए, फिर पी से बी डैश को घटा दीजिए। यही तरीका है निकालने का। अब बच्चा बताओ, क्या पी एफ पहले से ही कुछ है? आप बोलोगे हाँ सर मुझे पता है। बोलो क्या पी एफ पहले से कुछ है? हाँ सर, पी एफ जो है वो पहले से ही बच्चों एफ है। पी एफ का मतलब होता है फोकस दूरी, फोकस दूरी, और फोकस दूरी को हम पहले से ही एफ मानते हैं, एफ एफ। तो यस बच्चों यस, समझ में नहीं आया सर, थोड़ा सा तो आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। Yes sir yes, P F पहले से ही है एफ बच्चों, पहले से ही ये एफ है, एफ है, ठीक है। हाँ ये आपको पता करना है कोई चीज पहले से है या नहीं है। अब बताओ B dash F, B dash और एफ क्या पहले से है? <clears throat> बी डैश और एफ बच्चों पहले से कुछ भी नहीं है, बी डैश एफ पहले से नहीं है, तो इसको कैसे फाइंड करें, इसको कैसे निकालें? तो बच्चों सबसे पहले आपको पी से बी डैश आना होगा। आप लोग बताओ, आप बताओ, मैं कुछ नहीं बोलूंगा, आप बताओ कैसे करोगे। तो आपको पहले पी से बी डैश आना पड़ेगा, उसके बाद पी से एफ तक हटाना पड़ेगा। तो पी से बी डैश और पी से एफ हटा दो, तो बच्चों <clears throat> P से बी डैश आना पड़ेगा और फिर P से F को घटाना पड़ेगा। अब जाकर के, अब जाकर के ध्यान रखिए, नहीं समझ में आया सर, अरे बच्चा एक बार में नहीं आया तो दो तीन बार समझाना पड़ेगा, तब क्या दिक्कत है, फिर नेक्स्ट टाइम समझ लेंगे किसी और दिन। <laughs> अरे darpan sutra है, कोई बच्चा वाला चीज थोड़ी है। अब बोलो बच्चों, अब बोलो पी एफ को क्या माने हैं आप, पी एफ को आप क्या माने हो, जल्दी बोलो, माफ करना। पी से बी को आप क्या माने, पी से बी, पी से बी क्या है, <clears throat> पी से बी क्या है बच्चों, पी से बी अभी तुरंत आपने बोला था, पी से बी किसकी दूरी है बोलो, पी से बी किसकी दूरी है बच्चों, ये वस्तु की दूरी है। वस्तु की दूरी को हम क्या मानते हैं, वस्तु की दूरी को हम क्या मानते हैं बोलो जल्दी से, वस्तु की दूरी को हम क्या मानते हैं, तो बच्चा जी वस्तु की दूरी को हम यू मानते हैं, वस्तु की दूरी को हम यू मानते हैं, वो भी माइनस में, माइनस में यू मानते हैं, और फिर ये वाला माइनस। अब बोलो पी से सी, पी से सी को क्या कहते थे, पी से सी जल्दी बोलो, दिमाग तो लगे भैया, ऐसे टॉपर नहीं बनते। पी से सी क्या है, पी से सी, पी से सी मतलब बच्चों पी से सी की दूरी को हम वक्रता त्रिज्या कहते हैं, आर मानते हैं, आर वक्रता त्रिज्या, वो भी माइनस में। तो बच्चा जी माइनस में आर मानना पड़ेगा, माइनस में जो टफ है तो है, माइनस में आर मानते हैं, बटे करो। अब फिर बोलो पी से सी, फिर पी से सी, पी से सी को माइनस में आर मानते हैं, बटे फिर पी बी डैश, फिर बच्चों पी और बी डैश, पी से बी डैश क्या है, पी से बी डैश क्या है, तो आप कहेंगे सर पी से बी डैश जो है ये प्रतिबिंब की दूरी है, प्रतिबिंब की दूरी, क्योंकि यहां प्रतिबिंब बन रहा है ना, ये वस्तु है और ये इसका प्रतिबिंब है, प्रतिबिंब का दूरी को हम लोग वी कहते हैं, वी, वो भी नेगेटिव, वो भी नेगेटिव, तो नेगेटिव में बच्चों वी लेंगे, नेगेटिव में वी, एफ को तो हम एफ ही कहेंगे, ठीक है, बटे। अब पी से बी डैश, पी से बी डैश को देखो क्या बोलेंगे, यहां लिखा है माइनस का वी बोलेंगे, है ना, और माइनस, फिर बोलो पी से एफ।
पी से एफ़ को क्या बोलेंगे? सर पी से एफ़ को तो बच्चा वाला चीज़ है। पी से एफ़ को तो फोकस दूरी यानी एफ़ बोलेंगे, लेकिन नेगेटिव में। अच्छा यहाँ हमने नेगेटिव नहीं दिया है, सॉरी बच्चों, नेगेटिव होगा। यहाँ भी नेगेटिव होगा, सॉरी सॉरी सॉरी, नेगेटिव होगा। यहाँ भी नेगेटिव होगा, और यहाँ पर भी बच्चों जो लेने वाले वो भी नेगेटिव लेंगे, नेगेटिव नेगेटिव लेंगे। ले लिया बोलो हाँ या ना? ले लिया बोलो हाँ या ना? जल्दी से बोलो, हो गया बच्चों? नेगेटिव देना पड़ेगा आपको। अब पहले इसको नेगेटिव को ठीक कर लो, जितने भी नेगेटिव्स हैं इसको ठीक कर लो, आ जाओ। तो बच्चों <clears throat> माइनस का यू तो ठीक है, माइनस का यू, माइनस माइनस क्या हुआ बोलो? माइनस माइनस क्या हुआ? प्लस हो गया। तो माइनस का यू और माइनस माइनस हो गया प्लस का आर, प्लस का आर बच्चों, बटे माइनस का आर, माइनस का आर और माइनस माइनस प्लस, प्लस का वी बराबर बच्चों, बराबर, ठीक है। माइनस का एफ, माइनस का एफ बटे बटे बच्चों माइनस का वी, माइनस का वी, माइनस माइनस प्लस का एफ, प्लस का एफ। एक बात पूछें आपसे, एक बात पूछें, हमने आपको स्टार्ट करने से पहले एक सवाल पूछा था, क्या मैं आर को टू एफ लिख सकता हूं? बोलो हाँ या ना। बच्चों अगर इतना ही आसान होता तो हर कोई बना लेता, टफ तो है। चलो आर बराबर टू एफ लिख सकते हैं क्या? यस सर। तो जहां पर बच्चों आर है वहां टू एफ लिखेंगे, माइनस यू प्लस में टू एफ बटे माइनस, है ना, माइनस का आर है ना, यहां पर तो माइनस माइनस प्लस हो गया, लेकिन यहाँ माइनस का है ना, तो माइनस आर की जगह पर टू एफ, ठीक है, और प्लस का वी बच्चों बराबर बताओ माइनस का एफ और माइनस का वी और प्लस का एफ। अब आपने बच्चों एट क्लास में अलजेब्रा पढ़ा होगा, अलजेब्रा, तो बच्चों क्रॉस करने के लिए आपको आता होगा, गुना कीजिए, गुना गुना कीजिए, गुना कीजिए। देखिए माइनस गुना माइनस हो गया प्लस, है ना, यानी कि पहले v से दोनों में गुना कीजिए, दोनों में गुना कीजिए, माइनस गुना माइनस प्लस, v गुना u तो हो गया जी v, u v, माइनस गुना प्लस तो माइनस, v गुना v गुना क्या लिखा है, v गुना टू एफ तो हो गया टू, है ना, two V F, two तो हो गया टू वी एफ़ हो गया, बोलो हाँ या ना? हो गया ना? अब गुना करेंगे बच्चों एफ़ से, एफ़ गुना माइनस यू तो माइनस में टू एफ़ एफ़ गुना टू एफ़ तो प्लस में टू एफ़ का स्क्वायर, टू एफ़ का स्क्वायर, टू एफ़ का स्क्वायर। तो प्यारे बच्चों, इस वाले पार्ट से, इस वाले पार्ट से, इस वाले पार्ट में गुना हो गया, गुना हो गया। अब बीच में दीजिए बराबर, बीच में दीजिए बराबर, ठीक है। अब इस वाले पार्ट से इस वाले पार्ट में गुना कीजिए, ठीक है। माइनस गुना माइनस प्लस हो गया, एफ़ गुना टू एफ़ तो प्लस में टू एफ़ का स्क्वायर, टू एफ़ का स्क्वायर। अब बोलो माइनस गुना प्लस तो माइनस एफ़ गुना वी तो वी एफ़। अब बताओ हो गया खत्म। अब बताओ बच्चों हो गया। अब इसमें क्या क्या कट सकता है बोलो, दोनों तरफ़ सेम कुछ है क्या? देखो यहाँ पर टू एफ़ स्क्वायर इस पार में भी इस पार में भी, तो ये इस पार का इस पार का खत्म हो गया, खत्म हो गया। अब आ जाओ, अब सबको प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, ठीक है ना। अब हमारे पास क्या बचा, हमारे पास बचा है, हमारे पास बचा है यू वी, तो लिखेंगे यू वी, यू वी लिखेंगे बच्चों ध्यान से, यू वी लिखेंगे और माइनस में, माइनस में यू एफ, यू एफ लिख दिए, F U F U F. अब उस पार में क्या था बच्चों बताओ, उस पार में पहले से क्या है, इस पार में माइनस वी एफ, तो लिखेंगे minus V F, minus V F, और ये जो माइनस का है आके हो जाएगा प्लस, जो माइनस का है वो हो जाएगा प्लस, प्लस में हो जाएगा two V F, two V F. बच्चों आसानी से आप बोल दोगे सर समझ में नहीं आता, ऐसे काम नहीं चलेगा, पढ़ना पड़ता है। हाँ पढ़ना पड़ता है, सिर्फ बोलने से नहीं होगा कि सर नहीं समझ में आ रहा है, पढ़ना पड़ेगा ना आपको। सर कर्व लाइन को आप 90 डिग्री कैसे मान सकते हैं सर, प्लीज एक बार बताइए। बच्चों वो कर्व लाइन है, लगभग उसके बराबर है, इसलिए मैंने माना लगभग बच्चों कर्व है, लेकिन मैंने उसे स्ट्रेट माना है, लगभग बराबर है। जब उसको पास लाया जाएगा ना तो वो दोनों बिंदु एक जगह आएगा, लगभग मान करके हमने बनाया, लगभग है बच्चों, वो पूरा नहीं है, लगभग है। अरे नेटवर्क क्या चल रहा है, नेटवर्क का देखो जी, ठीक है, देखो ध्यान से बच्चा, ठीक है, आगे बढ़ जाए, बताओ आगे बढ़ जाए, बोलो हाँ या ना। अब देखो बच्चों, अब आप बोलोगे सर समझ में नहीं आता, तो आपको समझना तो पड़ेगा ना। आ जाओ ध्यान से। अब यहाँ क्या लिखते हैं, अब यहाँ पर बच्चों बच्चा यू वी.
minus U F बराबर, अगर प्लस में टू वी एफ़ है और माइनस में एक वी एफ़ है तो दो में से एक घटा तो अब बचा वी एफ़ बच्चों, क्योंकि दो में से हमारा एक घट रहा है तो वी एफ़ बचेगा, ठीक है? अब इसको भाग करना है यू वी एफ़ से, तीनों से भाग करो, यू वी एफ़ से, इस वाले समीकरण में, इसमें इसमें प्यारे बच्चों दोनों तरफ़ भाग करो, इसमें दोनों तरफ़ भाग करो, है ना? क्या लिखेंगे? दोनों तरफ़, क्या लिखेंगे? दोनों तरफ़, क्या लिखेंगे? दोनों तरफ़ दोनों तरफ़ दोनों तरफ़। यू वी एफ़ किससे? यू वी एफ़ से भाग देने पर। बच्चों, कोई शॉर्टकट तरीका नहीं है। अगर आप शॉर्टकट खोज रहे हैं तो भाग देने पर। देखो क्या लिखा है। यू वी तो लिखेंगे पहले नीचे U V minus minus U F U F बराबर बराबर क्या लिखा है? वी एफ़ तो लिखेंगे वी एफ़ अब इसको भाग कीजिए तीनों को तीनों को भाग कीजिए, भागा कीजिए यू वी एफ़ से भागा यू वी एफ़ से भागा यू वी एफ़ से भाग करो, फटाफट कटाओ जल्दी से। अगर आप यहाँ देखेंगे बच्चों तो यू खत्म यू खत्म, वी खत्म वी खत्म, बचा वन, ऊपर कुछ नहीं तो one one by F minus U खत्म यू खत्म, एफ़ खत्म एफ़ खत्म, वन बाय वी बराबर वी खत्म वी खत्म, एफ़ खत्म एफ़ खत्म, वन बाय यू बराबर देखिए, one by F is equal to, one by F is equal to, ठीक है, बराबर लिख सकते हैं, one by F is equal to, F is equal to, ये जो नेगेटिव है जाके उधर पॉजिटिव होगा, तो वन बाय यू पहले से और प्लस हो गया वन बाय वी बच्चों, बस यही आपको लाना था और ये आपको प्रूव हो, ठीक है, यही आपको लाना था, यही आपको लाना था बच्चों, प्रमाणित हुआ, प्रमाणित हुआ। एक बार में समझ में नहीं आए, इस वीडियो को दो बार देखो, तीन बार देखो, पोज करके रोक रोक कर देखो, फिर हम बताएँगे। <laughs> सर क्यों यूवीएफ से भाग करें? बच्चों कुछ चीजें होती हैं आपको करना पड़ेगा, नहीं भाग करेंगे। और बच्चों दोनों तरफ देखो, कोई चीज सिद्ध करने के लिए करना पड़ता है। अब आप बोलोगे सर छत में चढ़ने के लिए सीढ़ी क्यों लगाए सर, क्या जरूरी है सीढ़ी का, हम उड़ के नहीं चले जाएँ, तो ये अलग बात है, ये तो अलग बात है। बच्चों आपको पता होना चाहिए कि दोनों तरफ अगर हम कोई भी चीज करते हैं, दोनों तरफ बराबर के इस पार इस पार, तो कोई असर नहीं पड़ता है, ठीक है। बताओ कितने ऐसे बच्चों को लग रहा है कि सर हम एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में इसको सीख लेंगे, प्रैक्टिस करके सर, प्रैक्टिस करके इसको कर सकते हैं। आपको सबसे ज़्यादा परेशानी कहाँ हुई है ये मैं बताता हूँ कि मैं भी एक स्टूडेंट रह चुका हूँ। सबसे ज़्यादा परेशानी आपको यहाँ पर हुआ है कि सर मैंने ये कन्वर्ट कैसे किया। सबसे ज़्यादा ईमानदारी से बोलना हाँ या ना, एकदम ईमानदारी से बोलना, सबसे ज़्यादा परेशानी आपको यही हुई हो।
आप समझ नहीं होंगे कि सर बी सी को आपने कैसे कन्वर्ट कर दिया P B minus P C. बच्चों ये जो हमारा बी सी है ना, बी से लेकर के सी, ये जो निकालना था बी सी, ये वाला, ये पार्ट निकालने के लिए पहले मुझे आना पड़ा बी से, है ना, पी से डायरेक्ट बी तक, और उसमें से पी से सी को हटाना पड़ा, तब ये वाला हमारा बचा। ठीक है, यही सबसे ज़्यादा परेशानी है। <clears throat> सीख लेंगे सर, सीख लेंगे, लेकिन बच्चों बिना कुछ किए जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, है ना। अगर आप मेहनत करेंगे बच्चों तो ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, कितने बच्चों को एग्जैक्ट समझ में आ गया, अच्छे से समझ में आ गया कि सर हाँ सर मैं प्रूव कर सकता हूँ, I can prove this, I can prove this. कितने बच्चों को लग रहा है? Yes, I can prove this. कितने बच्चों को लग रहा है? ठीक है ना, कि सर मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ, I can do it, I can prove this. ठीक है, ये हमारे पास है बच्चों, दिया गया है। बस ये नॉर्मल सा है, एम एम वन एक अवतल दर्पण है जिसकी मुख्य अक्ष पर ए बी एक वस्तु रखी गई है, ए बी वस्तु वास्तविक प्रतिबिंब ए डैश बी डैश बनता है। मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया बच्चों। वीडियो को आप रोक रोक करके, वीडियो की स्पीड को कम कर करके बच्चों इसको देखें, एक बार, दो बार, तीन बार देखें। हम उम्मीद करते हैं आपको आ गया होगा। अगर बच्चों कहीं डाउट है, कहीं अभी भी डाउट है, तो कमेंट बॉक्स में जाके लिखना बच्चों कहाँ पर डाउट है सच में, ठीक है। उस डाउट को हम क्लियर करेंगे। हो सकता है कि आपका ये वाला पोर्शन गलत है ना, ये वाला पोर्शन आपको कम आता हो, माइनस प्लस का गुना भाग करने में आपको परेशानी हो रहा हो, इसलिए नहीं बन रहा है आपसे, ठीक है। चलिए, तो अब हमारा बच्चों समय हमें दे इजाज़त नहीं देता आगे क्लास के लिए, समय हो चुका है इंग्लिश के क्लास का। तो बच्चों हम उम्मीद करते हैं कि मैंने आपको, मैं अपना बेस्ट दिया हूँ बच्चों, ठीक है। आप सभी लोग इसका, सभी लोग इस क्लास को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। हर दवा है ना, हर दवा बच्चों मीठी नहीं होती, कुछ दवा कड़वी भी होती है, तो ये दवा कड़वी थी लेकिन ज़रूरी थी बच्चों, है ना, कड़वी दवा अच्छी होती है। तो सिक्स मार्क्स का ये था। कल की क्लास में हम लोग प्रूव करेंगे बच्चों उत्तल, है ना, उत्तल दर्पण में इस चीज़ को प्रूव करेंगे, है ना, कॉन्वेक्स, है ना, कॉन्वेक्स मिरर में हम लोग इसको, कॉन्वेक्स मिरर में हम इसको प्रूव करने वाले हैं कि कैसे होता है one by V plus one by U equal to one by F. इसको सिद्ध करने वाले हैं कल हम लोग, क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। प्यारे बच्चों आप सभी लोग को ये है ना, ये पीडीएफ आपको, आपको ये पीडीएफ बच्चों ड्रीम 450, ड्रीम 450 प्लस कोर्स में मिल जाएगा, जो हमारे एप्लीकेशन पर है। जो बच्चे एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड किए, आप सभी लोग Disha Online Classes ऐप को डाउनलोड करें, है ना। जाइए बच्चों प्ले स्टोर से Disha Online Classes ऐप को डाउनलोड कीजिए। और बच्चों मात्र चार सौ निन्यानवे यानी पचास रुपये से भी कम महीने की फीस में हम आपको पूरा क्लास करवाते हैं, ऑल सब्जेक्ट की क्लास। जो लोग कोर्स नहीं परचेज किए बच्चों, कोर्स परचेज कीजिए। हमारे सभी नोट्स के लिए, गेस्ट क्वेश्चन, पीडीएफ सबके लिए नंबर है बच्चा जी, आप इस पर कांटेक्ट कीजिए, ठीक है।
मिलते हैं कल शाम को साढ़े छः बजे, फिर आठ बजे दो क्लासेस पर डे होती हैं। सुबह आठ बजे ऐप पर क्लास होती है, आप लोग ज़रूर कीजिए बच्चों, ठीक है ना? मनीष सर एसएसटी पढ़ाते हैं। लव यू बच्चों, कैसा लगा क्लास नीचे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इस।